दान किसानों को कहना है कि ये साल दान की खेती के लिए सबसे खराम मोसम होगा जिसका उन्होंने अनुभव किया है पश्चम बंगाल के किसानों के माने तो इस बार बंगाल जिसे धान की उच्च उत्पादन की कारण बंगाल का धान का कटोरा कहा जाता है इस साल खत्रे में है क्योंकि इस साल फसल को भारी नुक्सान होने की संभावना है आपको बता दें कि डीवीसी पश्चमे मंगौल और जारखन में अपने बांधों के माध्यन से सिच्चाई के पानी की सप्लाई करता है लेकिन कम वर्षा ने जलाश्यों में जलस्तर को कम कर दिया है इस साल 1 जून से 10 अगस्त के बीच पश्चमे मंगौल में माइनस 24 फीसदी और जारखन में माइनस 48 फीसद बारिश दर्ज की गई है पश्चमे मंगौल में क्रिशी विभाग के अधिकारियों के अनुसार जहां आम तोर पर डिवीसी जुलाई में 180,000 क्यूसेक पानी छोड़ता है इस साल उसने महिने के लिए सिरफ 70,000 क्यूसेक पानी ही छोड़ा है ऐसे में किसानों का कहना है कि हम पहले से ही खराब मोंसुन का सामना कर रहे हैं और डिवीसी के कम पानी ने संकट को और बढ़ा दिया है पानी की कमी के कारण पूरी खेती योगय भूमी में अमन धान की बुआई करना अभी फिलाल मुश्किल है आपको बता दे कि मोंसुन की कम बारिश से राज्य में चावल उत्पादन परभावित होने की संभावना है भारत गंगा के मेदानी इलाकों जैसे उत्तरपरदेश, भिहार और जारखन में भी चावल उगाने वाले अन्याराज्यों में भी बारिश कम दर्ज की गई है जिसे लाखो धान किसानों में संकट पैदा हो गया है ऐसे में धान के किसान कतित तोर पर फसल के बड़े नुकसान को देख रहे हैं और इनसानिये फसल के नुकसान का वैश्विक प्रभाव भी पढ़ता दिखाई दे सकता है क्योंकि देश में चावल के उतपादन में गिरावट से वैश्विक खाद्य सप्लाई बाधित होने की संभावना है क्योंकि भारत चावल का दुनिया का सबसे बड़ा निर्यातक है पश्वी मंगोल के पूर्वी वर्दमान की ये स्टोरी धान का दर्ध श्रिंकरा में दूसरी है पहली खबर उत्तरपरदेश की थी जहां इस मौनसून सीजन में अब तक माइनस 40 पिसद बारिश दर्ज की गई थी किसानों का कहना है कि हमें DVC से पानी मिलता है जो हमें बवाई में मदद करता है लेकिन इस सार स्थिती देनिया है हमारे पास भूजल पर बहुत अधिक निर्बर रहने के अलावा कोई विकल्प नहीं है जो सबम सिर्बल पंपों के माध्यम से खीचा जाता है और पाइप के नेटवर्क के माध्यम से हमारे खेतों में सप्लाई की जाती है वहीं कुछ खिसानों का तो ये तक कहना है कि पंप बिजली से चलते हैं और मालिक सोर पे प्रती घंटे का किराया वसूलते हैं हमें बौई के मौसमें हर दिन कम से कम आठ से दस घंटे पाने की जरूरत होती है और ये हमारी बौई की लागत को बढ़ा देता है और हमारी आय को परभावित करता है आपको बता दे कि बंगाल में धान लगबग सभी राज्यों में उगाया जाता है हलाकि 2018-19 के दोरान देश के कुल चावल उत्पादन में उनके हिस्से के समन्द में परमुक चावल उत्पादक राज्य पश्मी बंगोल 13.79 फीसदी का ही हिस्सा देता था लेकिन वहीं सालाना के अगर बात करें तो लगबग 15.57 मिलियन मिट्रिक टन का उत्पादन किया जाता है सिउक्त राजे अमेरिका के क्रिशी विभाग के अनुसार भारत दुनिया में चावल का सबसे बड़ा निरियातक है और वैश्विक सप्लाई में 40 फीसद का योगदान देता है भारत में चावल के निरियात पर मंडरारा संकट 6 मईने पहले इसी तरह की स्थिती की याद दिलाता है जब शुरुवाती गर्मी ने गेहु के उत्पादन को कम कर दिया था जिससे भारत सरकार को घ्रेलु मांग को पूरा करने के लिए निरियात बंद करने के लिए मजबूर होना पड़ा था